आप 5 दिन में ड्रोन के पाइलेट बन सकते हैं, कृषी के चेतर में ड्रोन का उपियोग बढ़ रहा है, कृषी के साथ साथ दूसरे चेतर में भी ड्रोन का उपियोग बढ़ रहा है, ऐसे में ड्रोन को उड़ाने के लिए पाइलेट की जरूरत पड़ती है, और ये पाइले और certificate के drone नहीं उड़ा सकता ऐसे में आपको ये जानकारी होना जरूरी है कि drone के pilot कैसे बन सकते हैं क्योंकि आने वाले समय में drone के pilot के लिए रोजगार की कई संभावनाएं खुलने वाली हैं नमस्कार दोस्तों पांच दिन में आप pilot बन सकते हैं और ये pilot बन सकते हैं drone उड़ाने के अभी तक ज्यादातर लोगों को पता है कि drone सिर्फ शादियों में shooting के लिए काम आते हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि आने वाले समय में drone कई छेतर में प्रियोग होगा और इन drone को उड़ाने के लिए certified pilots की जरूरत होगी ये भारत सरकार का नियम है पांच दिन की training लेकर आप certified pilot बन सकते हैं drone उड़ाने के और drone कई तरह के होते हैं जिन में aeroplane drone rotorcraft drone और hybrid drone तीनों रहे के drone उड़ाने के लिए pilot की training लेना जरूरी है और इसकी शुरुआत होती है rotorcraft drone से ये training लेने के बाद यकीन मानिया आपके नौकरी के बहुत सारे आवसर खुल जाते हैं और खुद का business भी शुरू कर सकते हैं लेकिन इसकी पूरी जानकारी होना जरूरी है इस वीडियो इतनी income ले सकते हैं ये सारी जानकारी बेहत काम की होने वाली है तो चलिए वीडियो को शुरूर करते हैं और अंत तक वीडियो को जरूर देखिए ताकि ये जानकारी आपके आगे काम आ सके टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे दोस्तों आप हैं वेडपाल जी ये सकेन अगरीकलटर उन्यश्ट्री जोबनेर जो राजस्थान में है यहां पर पाइलेट की ट्रेनिंग देते हैं इन्हें एटुजेट जानकारी है और आपको जानकर आश्रिये होगा कि सकेन एगरीकलटर उन्यश्ट्री जोबनेर में पहला ड्रोन पाइलेट की ट्रेनिंग का सेंटर शुरू हुआ था आप काफी जगे ट्रेनिंग दी जा रही है इसके बारे में भी वेदपाल जी बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार वेदपाल जी जो ड्रोन की आप बात कर रहे हैं पहले तो यह बते ही कि इस रहे हैं क्याएं कि आगे आने वाले समय में रोजगार की मुखे रूप से तीन प्रकार के लिए नौन नधे में नमस्टर में जो दौन यूज होरह हैं वह रोर्टर क्राब टैप के लिए लिए चैटी में यूज करते हैं वेदपाल्ती जैसे आप से बात विए ते कि कि जरूरत होगी कहां कहां संभावनाएं हैं द्रोन का अने वाले समय में एक रिकलचर के अलावा ड्रोन की डिलिवरी में एक वस्पिटल से दूसरे वस्पिटल में मेडिसीन या बलट सेंपल या बोडी के ओरगन ट्रांस्प्लांट कराने के लिए बेजते हैं उनकी Transport के अपने जो पीदावार को बड़ा कर अ Laura कर जिए लेना जरूरी है ट्रोन को उλαने के लिए पहले पाइलिट लेना जरूरी है और चिलत लेने के लिए कैंडीन का कोसह करना परता है इस कोर्स के लिए कम से कम कैंडिडेटको दस्मी में होना जरूरी है और उसकी उमर जो है 18 साल से कम नहीं होने चाहिए तो कोई भी दस्वी पास हुआ जिसकी उमर 18 साल से अधिक है वो इस कोर्स में भाग ले सकता है और पांदिन का कोर्स करने के बाद उसको पाइलेट सर्टिवेट हम जारी करते हैं जिसके बेस पे वो या तो सेक्टर में कहिं भी जोग कर सकता है या अपना खुद का भी व्येव रांभ कर सकता है जो लो खोलना चाहता है तो उसकी भी हम मदद करते हैं कि आप कर्स्टम हाइर सेंटर कैसे खोलेंगे आपको सबसेड़ी कहां से मिलेगी और क्या उसका प्रोसेस है इसके लावा किसी को फाइनेस की जुरूत है हम फाइनेस कराने में भी साइथा करते हैं उनको कम कीमत पर फाइनेस अवेलेबल कराते हैं तो हमारे दुवरा फाइनेस अवेलेबल कराया जा रहा है उसमें जो बेंक का रेगुलर इंट्रेस्ट रेट है उस पर तीन परसेंट का डिसकाउंट भी मिलता है तो आपने बताया कि जो दस्वी पास है ठारा साल से उपर का कोई भी यूआ ये ट्र लाशन रखनी है वो सारी बातें दो दिन के कॉर्स में पढ़ाई जाती है उसके बाद सभी कंडिडिएट कातेस्स को पास कर लहते हैं उनको आगे फिर नेक्स Old Men में simulator की class में बेजते हैं simulator की class में जो computer है उनके अंदर drone के software है और वहाँ पर उनको drone के जो remote के द्वारा control कैसे करना है वो control सिखाया जाता है ताकि अगले दिन जब वो drone flying करेंगे तो उनसे किसी तरह की गलती ना हो और किसी तरह की दुरगर्टना की संभावना ना हो उसमें simulator का टेस्ट पास जो candidate करते हैं उनको फिर तीसरे stage में drone की flying के लिए भेजा जाता है तो दो दिन की ड्रोन की flying होती है और उसमें लबबग हर candidate को साधे पांच घंटे की flying हम करवाते हैं उसमें भी बाद में टेस्ट होता है और जो candidate flying का टेस्ट भी पास करते हैं उनको हम फिर आगे पास करते हुए और remote pilot certificate इशू करते हैं यह certificate आप जो इशू करते हैं उसके आधार पर आगे फिर कहां कहां जोब की संभावनाएं बन रही हैं अभी फिलहाल ड्रोन इंडिस्ट्री में आने वाले सालों में लाखों रोजगार के अफसर मिलेंगे आप ड्रोन मैनुफेक्शरिंग सेक्टर में जा ढम कहते हैं आपने बात के की ड्रोन खरीद कर सकते हैं लेकिन द्रोन तो महंगा बहुत आता है उसको खरीदने के लिए काफी ध्यान दे रही है और ड्रोन टेक्टनोर्शिये को करने के लिए इस सबसीडी का भी क्लिए और्र तोइसको फिर किया गया है इसके लावा जो फाइनेस के लिए है तो फाइनेस पांच साल के लिए इस पे फाइनेस होता है और 90% टोटल कोष्ट का फाइनेस अविलेबल है जिस पर 3% ब्याज की दर में भी छूट होगी अगर आम तोर पर कोष्ट के बात करें तो कौन सा ड्रोन कितने का पड़ता है आम तोर पर एगरी कल्चर में जो सर्टिफाइड ड्रोन है उनकी कीमत लबग 7 7-8 लाके बीच में रहती है जब भी ड्रोन खरीदें तो वो सर्टिफाइड ड्रोन हो ना चाहिए उसका UIN नंबर होगा हां बाकी प्रोड़ेट्ट इलीगल है तो उनका इंसुरेंस भी नहीं होता है और कोई दुर गटना होती है तो आप किसी तरह का क्लेम भी नहीं ले सकते हैं तो आपको जब भी डॉन खरीदें जो गोर्मिट अपरूट ड्रोन है वही खरीदना है इसकी जानकारी कैसे म सेम उसी तरीके से डॉन का यू आ इंटिफिकेशन नंबर तो आपने बताया कि इसके दो तरीके से इसमें रोजगार मिल सकता है तो डार्यक नौकरी कर सकते हैं किसी भी कंपनी में या कोई सर्विस प्रोवायडर है वहां पर दूसरा खुद भी डॉन खरीद कर काम कर सकते और विसेशकर अग्रिकल्टर सेक्टर में तो उसमें क्या संभावना हैं काम करने की ड्रोन के माध्यम से अगरिकल्टर सेक्टर में ड्रोन की बहुत सी समावने हैं, अभी सरकार इसको जो नेनो यूरिया है या पेस्टिसाइड है उनके सप्रेंग के लिए प्रमोट कर रही है, तो इसमें ड्रोन के द्वारा अगर हम सप्रे करते हैं, तो उसमें लागत में काफी कमी आती है, तता क किसान को अधिक मुणाफा उसमें होता है, ड्रोन के द्वारा अगर हम सप्रे करते हैं, तो एक एकड में छिटकाओ के लिए लबबग 6 मिनिट का समय लगता है, जबकि अगर मैनियूल सप्रे करेंगे तो एक एकड में छिटकाओ के लिए लबबग 1.5-2.5 गंटे का समय ल होती है बड़ी यूझी फॉर्म होती है कोई भी पार्ट या पोदा बिना सपोरे की यह बसता नहीं है और बड़ी यूणी फॉर्म coverage होती है साथ ही इसके द्वारा जो एफेक्टिवनेस है जो केमिकल आप कर रहे हैं वो मैनियूल सप्रे के मकाबले ज्यादा होता है क्योंकि इसकी जो ड्रोपलेट साइज होता है बहुत बारिक होता है और जैसे ही पोदों के पत्तों पे बढ़ता है तो तुरंत पोदा इसको उसका अधिक से अधिक फाइदा पोदे को मिलता है लेकिन ड्रोन तो बहुत महेंगा जैसे आपने बताए 8-10 लाग रुपे का तो एक किसान तो ले नहीं सकता फिर क्या तरीका हो कि किसानों को भी लाब हो और ड्रोन का उपयोग भी बढ़े वाकि इसमें जो ड्रोन की किम इंडिजल भी खरीद कर सकता है उसके लिए सबसिडी का प्रोविजन किया गया है साथी फाइनेंस भी बेंक कर रहे हैं तो इंडिजल भी खरीद कर अपना खुद का कस्टम हायर सेंटर खोल कर गाम में किराई पे ड्रोन को चला कर और अच्छी आमदनी अरजित कर सकते हैं आमदनी के आपने बात कि यदि कोई ड्रोन खरीदता है तो खर्चे का और आमदनी का थोड़ा सा गणित समझा पाएंगे आप तो एक साल में लबग 10,80,000 की उसको इंकम होगी और अगर 500 रुपे अगर वो किसान से चार्ज करता है तो लबग 8 लाग के आसपास उसको प्रोफिट मिलेगा उसमें अगर आप अपने साल बर के ड्रोन के बेटरी के स्पेर पार्ट के इंसुरेंस पाइलेट के खर्चे य या च्यार मीने जो ड्रोन आपका चलेगा 120 दिन तो 6 लाग रुपे एक साल में आपको इंकम होगी जो एवरेज मंतली 50,000 रुपे के आसपास आपको इसमें प्रोफिट मिलेगा तो ड्रोन के द्वारा आप जो है इसानों को सप्रेंग की सर्विश देके अच्छी आमदनी प्राप्त कर सकते हैं और अपने घर में रहके हैं बिजनस यह शुरू कर सकते हैं। जो भी चैमिकल ऐसे जो लिकुट फेज़ करते हैं उनको ड्रोन के द्वारा बड़ी आसानी से प्रयोक कर सकते हैं। वैसे फर्टिलाइजर भी छेड़क सकते हैं? पर्योग करने भी लगे हैं सरकार द्वारा इस तकनीक को पर्मोट करने के लिए जगह जगह पर परदसन भी आयुजित किये जा रहे हैं और जल्दी ही लोग इसकी तरफ आकिरसित होंगे और पाइलेट की रूप में ट्रेनिंग लेके काफी लोग हमारे ट्रेनिंग सेंटर स हमारे यहां से जो कुछ कंडिडेट जो जोब करना चाते थे तो हमने उनको जोब भी प्रवाइड करवाया है क्योंकि ऐसी कंपनियां जो ड्रोन की सर्विस देती है वो हमारे पास हमारे से टच में रहती है और जब उनकी पाइलेट की रिक्वाइर्मेंट होती है तो वो ह कोर्स में भाग लेने के लिए हमारी वेब साइट है www.wizmo.com वहां पर जाकर आप ओनलाइन एड्मिशन फोर्म भर सकते हैं एड्मिशन फोर्म भरने के बाद आपको एक बैच अलोट किया जाएगा उस बैच में आके आपको फिर जोबनेर आना पड़ेगा एसक एन अगरि देना चाहेंगे उनको केवल पांच जार रुपे में दी जाएगी तो राजस्तान सरकार का एक पोर्टल है राज किसान के नाम से वहां जाकर कोई भी कैंडिडेट जो इससे डॉन पाइलेट की ट्रेनिंग देना चाहता है वहां जाकर अपना आविदन फारम सब्मिट कर स करता है तो उसमें सब्सीडी के बाद जो कैंडिडेट होगा उसको केवल पांच जार रुपे में डॉन पाइलेट की ट्रेनिंग दी जाएगी क्या बाकी राज्यों में भी सब्सीडी मिल रहे हैं ट्रेनिंग पर बहुत से राज्यों ने इस तरह किया सब्सीडी का किर्सी विबा के ओपिस में जाके पता करना पड़ेगा और वहीं से उनको पूरी जानकारी मिलेगी कि ड्रॉन की सब्सीडी लेने के लिए क्या प्रोसेस है उनको कैसे आविदन करना होगा और अगर पाइलेट ट्रेनिंग लेनी है तो उसके लिए राज्यों सरकार ने क्य को हम से टच में रहती है और उनको जब भी पाइलेट की जरूत होती है तो इमेल या टेलीफोन के द्वारा उनको अपनी रिक्वाइरमेंट भीजती है तो हमारे कॉंटक्ट में या हमारे से ट्रेनिंग लेकर जितने भी पाइलेट जाते हैं उनका डाटाबेस हम उनको शे कर सकते हैं और ऐसे कई बच्चों को हमने अभी तक जो जो है विबिन कंपनियों में दिलवाया है यह आपने जो आंकडा बताया कि तीस एकड में एवरी डे अगर करेगा तो एक सो बीस दिन तक उसको काम मिलेगा तो उसको लाब होगा लेकिन यह डाटा किस तरह से है कि तीस एकड वो प्रती दिन कैसे कर पाएगा तीस एकड का यह है कि मानलो कोई सर्विस प्रवाडर है वो प्रती दिन अगर करता है तो दो गंटे सुबह के समय और दो गंटे शाम को वो सप्रे करेगा क्योंकि तेज़ दूप में इसको सप्रेक रिकमेंड़ेशन नहीं है तो सु में जो 120 दिन उसको काम मिलेगा हम मानते हैं कि खरीप और रवी सिजन में दो-दो मीने उसको सप्रेंग का टाइम मिलेगा जिसमें वह दो मीने के अंदर फर्टिलाइजर भी अप्लाई करेगा और विबन तरह के प्यक्तिक्राइब Huh के द्वारा जो सप्रे 시작 करेड़ तो इसकी जो लेबर की कोस्ट में बहुत बचक्राइब और कम खर्चे में उससे बैसे लेश्केगा दोस्तों जैसा वेटपाल जी ने बताया कि ड्रोन की proper training लेने के बाद आपको certificate मिलेगा और वो certificate लेने के बाद आपको कई जगे नौकरी मिल सकती है या खुद का काम भी शुरू कर सकते हैं विशेश कर अभी फिलहाल खेती के चेतर में इसकी उपयोगिता बढ़ रही है जो कि किसानों के लिए भी लाबकारी है और जो काम करेगा उसके लिए भी और ड्रोन खरीदने के लिए सरकार सबसीडी भी देती है बैंक फाइनेंस भी करते हैं यानि कि कर्ज भी देते हैं और कम ब्याज दर पर देते हैं 8% पर फाइनेस मिलता है लेकिन 3% सरकार की तरफ से सबसीडी भी मिलती है मतलब कि वैसे भी सबसीडी मिलेगी और ब्याज पर भी तो इस तरह से बहुत कम पूंजी लगाकर भी ड्रोन का काम शुरू किया जा सकता है और इसे आप ऐसे देखिए कि ट्रैक्टर जब शुरुआत में आये थे तब बहुत कम लिए होता था लेकिन से किराई पर बहुत ज्यादा चलते हैं गाऊं में इंडिवीजिव ल ट्रैक्टर भी बहुत आगे लेकिन उसके बाद भी जो किराया पर चलाता काम की कमी नहीं है और आने वाले समय में द्रोन की भी यह इस्तिती होगी अभी थोड़ी सी हिचक है किसानों में लेकिन यदि कोई एंट्रप्रियोर यदि कोई पढ़ा लिखा यह हुआ किसान इसको समझ करके किसानों को यह कंविंस करेगा कि यह उनके लिए बेहत लाबकरी है कम खर्चे में ज्यादा इवर का और पेस्टिसाइड और उसके फटिलाजर वह भी बचत होगी तो इस तरह से द्रोन के उप्योग बढ़ने वाले हैं पर जरूरत है ट्रेनिंग की और ट्रेनिंग मिलती है ऐसे सेंटर पे जहां से आप ड्रोन उडाने के पाइलेट बन सकते हैं बात में ड्रोन पा बात कर सकते हैं और अगर आपको ट्रेनिंग करनी है इस जो नंबर दिया है उसके संपर करके आप यहां ट्रेनिंग की और अधिक जानकारी ले सकते हैं चुड़े रे टेक्निकल फार्मिंग से नमस्कार जैहिंद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले